हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ algebra का एक बहुत basic question. Mostly competitive exam में पूछा गया है और हमेशा ये आता है। तो अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे करते हैं। अगर x plus one by x की वैल्यू टू है तो इसकी वैल्यू निकालनी है हमें। तो अब देखिए सबसे पहले मैं आपको एक आइडेंटिटी बता दूं। हमारे पास ये आइडेंटिटी होती है कि a plus B का अगर हम क्यूब कर देते हैं तो इसका मान क्या होता है, तो इसका मान होता है a cube plus b cube plus three A B और a plus B, ये इसकी वैल्यू होती है। तो यही वाली आइडेंटिटी हम इस क्वेश्चन में यूज़ करेंगे। तो अब देखिए हमें यहाँ पर x का cube plus one by x का क्यूब निकालना है, तो हम इससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। मतलब यही क्वेश्चन नहीं, कोई भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आप उसको ऐसे ही करिए। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो वैल्यू है इसका हमें क्यूब करना पड़ेगा। तो हम दोनों साइड इस वैल्यू का क्यूब क्यूब कर देते हैं। तो अब देखिए x plus one by x का भी क्यूब कर दीजिए और इधर टू का भी क्यूब कर दीजिए। अब क्यूब करने के बाद इसकी वैल्यू निकालिए। ये वैल्यू हमारी क्या बन जाएगी, x cube plus one by x cube. आप आइडेंटिटी खोल दीजिए, a cube plus b cube plus three A B. तो ए की वैल्यू क्या है, x है, ए की वैल्यू ये हो गई और बी की वैल्यू वन बाई एक्स हो गई, तो वन बाई एक्स। अब ब्रैकेट में ए प्लस बी है तो ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी कि एज इट इज लिख दीजिए x plus one by x, ठीक है। अब देखिए इक्वल्स टू, इक्वल्स टू में है टू का क्यूब, तो टू का क्यूब कितना होता है, टू का क्यूब होता है एट, तो यहाँ पर लिख दीजिए आप एट। अब इसको आगे फर्दर सोल्व करते हैं तो ये हो जाएगा x cube plus one by x cube plus, अब ये देखिए थ्री, अब इस एक्स से ये वाला एक्स कट जाएगा, ठीक है, तो ये आ जाएगी वैल्यू थ्री। अब देखिए इसकी वैल्यू क्या होती है, x plus one by x, इसकी वैल्यू हमें यहाँ पर गिवन है क्वेश्चन में ही कि इसकी वैल्यू हमें गिवन है टू, तो हम यहाँ पर एज इट इज़ वैल्यू इसकी टू पुट कर देंगे। तो ये कर देता हूँ मैं टू वैल्यू पुट। अब देखिए ये एट इधर है तो एट को इस साइड रहने दीजिए। अब इसको आगे सोल्व करते हैं, x cube plus one by x cube और प्लस ये कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः, ये आ जाएगा छः इक्वल्स टू आठ, ठीक है। अब देखिए हमें तो वैल्यू इस चीज़ की चाहिए, तो इसकी वैल्यू चाहिए, तो ये वाला जो है हमारे पास सिक्स, इसको हम राइट हैंड साइड में लेकर जाएंगे। तो राइट हैंड साइड में जब लेकर जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा। तो अब देखिए यानी कि इस एट में से ये सिक्स माइनस होने वाला है, तो यानी कि x cube plus one by x cube equals to eight minus six, तो एट माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, टू। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी ये वैल्यू है x cube plus one by x cube, इसका जो मान होगा वो टू हो जाएगा, यानी कि ये इसका आंसर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आंसर, तो इसका आंसर टू आ जाएगा। तो आप ऐसे हर हर टाइप के मतलब इस टाइप के क्वेश्चन कर सकते हैं इजीली। अगर ये video अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट video में।